आज अपन 8.2 से आगे का जो पार्ट है TANGENT AND NORMAL, यानी स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा और अभिलंब के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो स्पर्श रेखा और अभिलंब के बारे में, यानी स्पर्श रेखा की समीकरण निकालनी सीखनी है अपने को और अभिलंब की समीकरण निकालनी सीखनी है। तो इसके लिए अपन इसके फॉर्मूले बेसिक इसका थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तो ये जो अपने को कोई भी होगा स्पर्श रेखा और अभिलंब के लिए अपने को क्या देगा कि एक फलन देगा y बराबर में एफ एक्स और पॉइंट पी देगा जिसके निर्देशांक एक्स वाई होंगे। ठीक है, या फिर क्या दे देगा अपने को, ये फलन दे देगा, कोई स्पर्श रेखा एक समीकरण दे देगा, उससे अपने को ये पॉइंट निकाल लेगा। ठीक है, तो अपन पास में सबसे पहला जो क्वेश्चन का टाइप होगा वो यही होगा कि फलन दे देगा और फिर पॉइंट दे देगा। ठीक है, तो ये समझ लेते हैं अपन। जैसे ये कोई फलन है, ठीक है, ये y बराबर एफ एक्स में एक फलन है जिसके ये पॉइंट है पी, ये पॉइंट क्या है पी, जिसके निर्देशांक क्या है एक्स वाई, और इसी को एक स्पर्श रेखा क्या कर रही है, इस प्रकार से स्पर्श कर रही है, ये एक स्पर्श रेखा हो गई। ठीक है, ये फलन y बराबर एफ एक्स है जिसके पॉइंट क्या है पी एक्स वाई है, जिस पर एक स्पर्श रेखा इसको क्या कर रही है, स्पर्श कर रही है। ठीक है, अब इस स्पर्श रेखा का अपने को क्या निकालना है, समीकरण। तो इस स्पर्श रेखा का समीकरण निकालते हैं तो अपन क्लास इलेवन से जानते हैं कि किसी भी रेखा का अगर समीकरण निकालना होता है तो सूत्र क्या होता है, y माइनस में वाई वन बराबर में होता है एम एक्स माइनस में एक्स वन। ये सूत्र होता है किसी भी स्पर्श रेखा का समीकरण निकालने का। तो y माइनस में वाई वन, तो ये तो एक्स वन और वाई वन ये तो पॉइंट ही हो जाएँगे। एक्स वन की जगह ये वाला एक्स वन लिख लेंगे, वाई वन की जगह ये वाला वाई वन लिख लेंगे। उसके बाद में बात रही एम की, तो ये जो एम है ना वो यहाँ से निकाला जाएगा इससे। तो यहाँ पर जो एम होगा यानी स्पर्श रेखा की जो प्रवणता होगी, ठीक है, तो ये यहाँ से निकालेंगे अपन अवकलन निकाल के, तो इसका जो एम निकल जाएगा वो आ जाएगा d y by d x. जो अपने को फलन दे रखा है वाई बराबर एफ एक्स में, उसका अवकलन निकालेंगे यानी उसका d y by d x निकालेंगे, वो मान किसका हो जाएगा, एम का। ठीक है, यानी जो अवकलज का जो ज्यामितीय अर्थ होता है वो यही होता है कि अवकलज का जो d y by d x का जो ज्यामितीय अर्थ होता है वो होता है कि d y by d x जो होता है, डी वाई बाई जो डी एक्स है वो टेन थीटा के बराबर होता है, और टेन थीटा का मतलब ये एम होता है, यानी प्रवणता होती है। ठीक है, तो एम का मान यहाँ से अपन किससे लिखेंगे, d y by d x से ज्ञात करेंगे, यानी जो फलन वाई बराबर एफ एक्स दे रखा है उसका अपन d y by d x निकालेंगे, वही d y by d x स्पर्श रेखा की क्या हो जाएगी, प्रवणता हो जाएगी। तो सबसे पहला जो समीकरण है याद रखना है अपने को यहाँ से, वो है स्पर्श रेखा का समीकरण। स्पर्श रेखा का समीकरण, स्पर्श रेखा का समीकरण क्या हो जाएगा, y माइनस में वाई वन, तो ये पॉइंट तो अपने को देगा एक्स वन और वाई वन, जहाँ पर जो स्पर्श रेखा है इस फलन को क्या कर रही है, स्पर्श कर रही है, तो वो एक्स वन वाई वन हो जाएँगे। तो y माइनस में वाई वन एम, एम क्या हो जाएगा, जो फलन दे रखा है, जो वक्र दे रखा है उसका अवकलज ज्ञात कर लेंगे, वही उसका एम हो जाएगा, यानी उसका d y by d x. तो एम की जगह लिखेंगे फलन का d y by d x और एक्स माइनस में एक्स वन। तो इस सूत्र की सहायता से अपन किसी भी स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो यह आ जाएगा y माइनस में वाई वन बराबर d y by d x और एक्स माइनस में एक्स वन, ठीक है। दूसरा समीकरण, ये जो स्पर्श रेखा है, ये स्पर्श रेखा हो गई, इसी स्पर्श रेखा के ऐसे लंबवत लंबवत कोई दूसरी रेखा होगी, उसी को अपन क्या बोलेंगे, उसी को अभिलंब बोलते हैं, ठीक है। स्पर्श रेखा के लंबवत कोई लाइन, जैसे ये ये स्पर्श रेखा है, इसके लंबवत ये होगी तो इसको अपन अभिलंब बोलेंगे, अभिलंब। तो अभिलंब का भी समीकरण निकालेंगे। एक बात अपन इलेवन क्लास से जानते हैं कि यदि ये एक रेखा है, दूसरी इसके लंबवत हो, ऐसे हो, और इसका अगर प्रवणता एम वन और इसकी प्रवणता क्या हो, एम टू हो, तो दोनों की प्रवणताओं का गुणनफल कितना होता है, माइनस वन होता है। ये इलेवंथ क्लास का पार्ट है, यानी ये रेखा एम वन है, ये रेखा है और दूसरी इसके लंबवत हो, तो पहले की प्रवणता एम वन है और दूसरी की प्रवणता जो लंबवत है उसकी प्रवणता एम टू है, तो एम वन का गुणा एम टू के साथ करेंगे तो माइनस वन का आएगा। तो यहाँ से अगर एम टू का मान निकालना हो तो माइनस एक बटा क्या होता है, एम वन, ठीक है, एम टू का मान माइनस एक बटा एम वन। तो अभिलंब का जो प्रवणता है, अभिलंब की प्रवणता यहाँ से क्या हो जाएगी, इसका रेसिप्रोकल होगी इस एम का, तो ये जो स्पर्श रेखा है उसकी प्रवणता तो कितनी है, d y by d x है, इसकी प्रवणता तो कितनी है, d y by d x, तो इसकी कितनी हो जाएगी अभिलंब की, अभिलंब की हो जाएगी इस सूत्र से माइनस आएगा सबसे पहले, माइनस एक बटा, यानी इसी d y by d x का क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा। देखिए स्पर्श रेखा की जो प्रवणता थी यहाँ पे d y by d x, अब स्पर्श रेखा और अभिलंब की जो प्रवणता होती है उन दोनों का गुणनफल होता है माइनस एक। तो यहाँ से जैसे अपने पास में एम की एम वन कितना आ गया यहाँ से d y by d x, ठीक है, एम वन का मान कितना है, d y by d x है, तो एम टू का मान निकालेंगे तो ये जो d y by d x है इस माइनस एक के जाएगा भाग में, तो ये आ जाएगा माइनस एक बटा d y by d x, ठीक है। तो ऐसे अपन अभिलंब की समीकरण का सूत्र क्या बना सकते हैं यहाँ से, अभिलंब का समीकरण, अभिलंब का समीकरण क्या आ जाएगा, y माइनस में वाई वन, रेखा है तो रेखा का समीकरण तो ये रहना है y माइनस में y one m x minus में एक्स वन, लेकिन इसका जो प्रवणता है अभिलंब की प्रवणता वो कितनी निकल गई यहाँ से, माइनस एक बटा d y by d x, minus एक बटा d y by d x और आगे है एक्स माइनस में एक्स वन। तो ये दो ही सूत्र याद रखने हैं आपको, एक तो स्पर्श रेखा का समीकरण, तो स्पर्श रेखा का समीकरण y माइनस में y one d y by d x x minus में एक्स वन। ये जो d y by d x अपने को जो वक्र दे रखा होगा, जो भी वक्र देगा क्वेश्चन में, उसी से d y by d x निकालेंगे, वो उसका d y by d x हो जाएगा एक्स माइनस में एक्स वन। ये एक्स वन वाई वन अपने को पॉइंट देगा जो कि वक्र को स्पर्श करेगी, स्पर्श रेखा, वही पॉइंट है। अभिलंब का समीकरण में भी यही पॉइंट है एक्स वन वाई वन। और अपन जानते हैं कि अभिलंब, ये अभिलंब है, और ये रेखा है, तो ये दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, लंबवत होते हैं। तो लंबवत होते हैं तो M one into M two equal कितना होता है, माइनस वन। एम वन का मान अपने को पता है कि D Y by D X है, तो एम टू का निकालेंगे तो ये D Y by D X इसके भाग में जाएगा माइनस एक, तो आ जाएगा माइनस एक बटा D Y by D X और एक्स माइनस में एक्स वन। दोनों की प्रवणता ही अलग अलग है, बाकी सारा सेम ही चलेगा। वाई माइनस में वाई वन आएगा, D Y by D X है तो इसमें आ जाएगा माइनस एक बटा D Y by D X. तो ये दो सूत्र याद रखने हैं, एक तो स्पर्श रेखा का समीकरण, दूसरा है अभिलंब का समीकरण, ठीक है। अब दो तीन स्पेशल केस हैं, वो भी ध्यान में रखने हैं अपने को, स्पेशल केस, ठीक है। सबसे पहला है कि यदि ये जो स्पर्श रेखा है, ये जो स्पर्श रेखा अपने को दे रखी है, ये वाली स्पर्श रेखा समांतर हो किसके, एक्स एक्स के, ये जो स्पर्श रेखा दे रखी है, ठीक है, ये एक्स एक्स है और ये स्पर्श रेखा है, ऐसे है, ये, ये फलन हो गया। अगर ये दोनों एक दूसरे के समांतर हो, ये एक्स एक्स और ये स्पर्श रेखा दोनों एक दूसरे के समांतर हो, तो इनके बीच में जो कोण बनेगा थीटा वो कितना होगा, जीरो डिग्री का, क्योंकि दोनों के बीच में कोई संपर्क ही नहीं है, तो कोण कितने डिग्री का बनेगा, जीरो डिग्री का। तो इसका मतलब यहाँ से जो D Y by D X आएगा, D Y by D X का मतलब क्या होता है, टेन थीटा होता है। D Y by D X यानी स्पर्श रेखा की प्रवणता उसके TANGENT के बराबर होती है, ठीक है। तो tan D Y by D X बराबर किसके बराबर होता है, टेन थीटा के। तो टेन थीटा आएगा और थीटा का मान यहाँ से कितना है, जीरो, तो D Y by D X बराबर कितना आ जाएगा, टेन जीरो का मान जीरो होता है। तो अपने को ध्यान में रखना है कि यदि स्पर्श रेखा एक्स एक्स के समांतर होती है तब D Y by D X यानी प्रवणता कितनी होती है स्पर्श रेखा की, जीरो होती है। दूसरा पॉइंट, यदि स्पर्श रेखा, दूसरा पॉइंट क्या रखना है, यदि स्पर्श रेखा है जो कि लंबवत होती है किसके, एक्स एक्स के, यदि स्पर्श रेखा जो है, ठीक है, ये है, ये स्पर्श रेखा है, अगर ये लंबवत हो जाए, ऐसे लंबवत होगी तो इसका मतलब जो थीटा है वो कितना डिग्री हो जाएगा, नब्बे डिग्री हो जाएगा। तो D Y by D X यहाँ से क्या निकल जाएगा, D Y by D X बराबर में आ जाएगा टेन नब्बे डिग्री, ठीक है। और टेन नब्बे डिग्री का मान होता है अनंत, और अनंत को अपन लिख सकते हैं एक बटा जीरो। तो D Y by D X बराबर कितना आ जाएगा, एक बटा जीरो। ये ध्यान में रखना है कि यदि स्पर्श रेखा एक्स एक्स के लंबवत होती है तो D Y by D X का मान कितना होता है, एक बटा जीरो यानी अनंत होता है। तो स्पेशल केस भी ध्यान में रखने हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन आगे अपने से पूछे जाएंगे। तो स्पर्श रेखा अगर एक्स एक्स के समांतर होती है तो उसकी प्रवणता हो जाएगी जीरो, यानी D Y by D X का मान हो जाएगा जीरो। यदि स्पर्श रेखा एक्स एक्स के लंबवत होगी तो उसकी प्रवणता हो जाएगी अनंत, यानी D Y by D X का मान हो जाएगा एक बटा जीरो। तीसरा पॉइंट और है इसमें एक, तीसरा पॉइंट ये है कि यदि स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा दोनों अक्षों के साथ, यदि स्पर्श रेखा दोनों अक्षों के साथ समान कोण बनाती है। यदि स्पर्श रेखा जो है दोनों अक्षों के साथ कैसा कोण बनाए, समान कोण बनाती है, ठीक है, दोनों अक्षों के साथ समान कोण बनाए, कैसे, ये है, ये स्पर्श रेखा मान लेते हैं अपन, ठीक है, किसी वक्र के ऊपर ये स्पर्श रेखा है तो ये एक्स एक्स है इधर और इधर वाला क्या है वाई एक्स है, यानी दोनों के साथ इधर भी पैंतालीस का और इधर भी कितने का बनाए, पैंतालीस का। तब अपने क्या कहेंगे, स्पर्श रेखा दोनों अक्षों के साथ समान कोण बना रही है, तो उस कंडीशन में d y by d x का मान क्या हो जाएगा, टेन थीटा, थीटा की जगह की बार कितना लिखेंगे पैंतालीस डिग्री, और टेन पैंतालीस का मान होता है एक। तो अगर स्पर्श रेखा दोनों अक्षों के साथ समान कोण बनाती है तो d y by d x का मान कितना होगा, एक होगा। तो ये तीन कंडीशन याद रखनी है। एक ही समीकरण याद रखनी है। सबसे पहले स्पर्श रेखा का समीकरण क्या होता है, वाई माइनस में y one, d y by d x, x minus में एक्स वन। ये d y by d x कहाँ से लिखना है अपने को, जो फलन देगा एफ एक्स यानी वाई बराबर एफ एक्स, जो भी वक्र का समीकरण देगा, जो भी वक्र का समीकरण देगा क्वेश्चन में, उसी से अपन d y by d x निकालेंगे। तो ये तो स्पर्श रेखा का हो गया। उसके बाद में अभिलंब का लिखेंगे तो वाई माइनस में वाई वन, स्पर्श रेखा और अभिलंब एक दूसरे के लंबवत होते हैं, तो माइनस एक बटा d y by d x, d y by d x इसका माइनस एक बटा d y by d x और यह आ जाएगा एक्स माइनस में एक्स वन। उसके बाद में तीन स्पेशल केस हैं कि स्पर्श रेखा अगर एक्स एक्स के समांतर हो, स्पर्श रेखा समांतर किसके होने चाहिए, एक्स एक्स के, स्पर्श रेखा है ये वाली और एक्स एक्स ये है, तो दोनों समांतर हो तो थीटा का मान क्या होगा, जीरो। तो टेन जीरो कितना होता है, जीरो होता है, तो इसका मतलब यहाँ से d y by d x का मान आ जाएगा जीरो। तो स्पर्श रेखा अगर एक्स एक्स के समांतर होती है तो d y by d x होता है जीरो। दूसरी बात, अगर स्पर्श रेखा एक्स एक्स के लंब हो तो ये स्पर्श रेखा है, ये एक्स एक्स है और ये स्पर्श रेखा मान लेते हैं फलन की, तो ये अगर लंबवत होती है तो इसका मतलब दोनों के बीच में एंगल कितने का बना रहा है, नब्बे डिग्री का, तो टेन नब्बे हो जाएगा और टेन नब्बे का मान अनंत होता है और अनंत को अपन एक बटा जीरो लिख सकते हैं। तो स्पर्श रेखा अगर एक्स एक्स के लंबवत हो तो d y by d x का मान होगा एक बटे में जीरो। तीसरी बात, अगर स्पर्श रेखा दोनों अक्षों के साथ समान कोण बना रही है, दोनों अक्षों के साथ कोण कैसा बना रही है, समान, समान कोण बना रही है, इसका मतलब एक्स के साथ भी पैंतालीस का और वाई के साथ भी पैंतालीस का, तो उस केस में टेन थीटा का मान हो जाएगा पैंतालीस और टेन पैंतालीस का मान होता है एक, तो d y by d x का मान आ जाएगा एक। ये बातें आपको ध्यान में रखनी है कि स्पर्श रेखा एक्स एक्स के साथ समांतर है तो इसका मतलब d y by d x zero है। अगर स्पर्श रेखा एक्स एक्स के लंबवत है तो इसका मतलब d y by d x का मान एक बटा जीरो है। अगर स्पर्श रेखा दोनों अक्षों के साथ समान कोण बना रही है तो इसका मतलब d y by d x का मान वन है, ठीक है। उसके बाद में अपन बात करते हैं उदाहरण नंबर सोलह की आगे कि ये वक्र दे रखा है, ठीक है, एक्स का दो बटा तीन प्लस वाई का दो बटा तीन बराबर दो है कि बिंदु एक एक पर स्पर्श रेखा की तथा अभिलंब के समीकरण ज्ञात करने। अपने को स्पर्श रेखा का समीकरण पूछ लिया और दूसरा अभिलंब का समीकरण पूछ लिया, ठीक है। तो एक बार अपन थोड़ा सा समझने के लिए मान लेते हैं कि ये जो फलन दे रखा है, ये वाला वक्र तो जो दे रखा है, इसका ग्राफ अपन मान लेते हैं कि इस टाइप से अगर बार मान रहे हैं समझने के लिए सिर्फ, ठीक है, और ये स्पर्श रेखा हो गई, ठीक है, तो ये अपने को ये फलन दे रखा है, ये जो वक्र दे रखा है इसकी समीकरण एक्स की घात दो बटा तीन प्लस वाई की घात दो बटा तीन बराबर दो। ऐसा इसका वक्र बनना कोई ज़रूरी नहीं है, एक बार मानने के लिए अपन लिख रहे हैं, ठीक है। ये पॉइंट हो गया, पॉइंट कितना दे रखा है, एक एक। तो ये जो स्पर्श रेखा है इसकी समीकरण निकालनी है अपने को, जिसकी होती है वाई माइनस में y one d y by d x और एक्स माइनस में एक्स वन। ये होता है अभिलंब, अभिलंब इसके। तो इसका समीकरण क्या होता है, वाई माइनस में वाई वन बराबर होता है माइनस एक बटे में d y by d x और एक्स माइनस में एक्स वन, ठीक है। तो अपने पास में कमी एक ही चीज़ की है सिर्फ, एक्स वन और वाई वन तो ये है ही वन वन है, एक्स वन का मान वन और वाई वन का मान भी वन। अपने को निकालना है d y by d x, और d y by d x के लिए आपको बताया है कि d y by d x जो ये वक्र का समीकरण देगा, ये वाला जो वक्र का समीकरण दे रखा है इसी से d y by d x निकालना है। तो अपन क्या करेंगे, जो ये वक्र दे रखा है उसका एक्स के सापेक्ष अवकलन कर लेंगे। तो वक्र का सबसे पहले समीकरण लिख लेते हैं। वक्र का समीकरण क्या दे रखा है अपने को, वक्र का जो समीकरण है वो दे रखा है एक्स की घात दो बट्टा तीन प्लस वाई की घात दो बट्टा तीन और बराबर में कितना दे रखा है दो। एक्स की घात दो बटा तीन प्लस वाई घात दो बटा तीन बराबर में दे रखा है दो। इसका अपन क्या करेंगे, अब एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे, यानी d y by d x निकालने के लिए। तो ये एक्स की घात तीन है, एक्स की घात दो बटा तीन है, तो एक्स की घात एन का जो अवकलन होता है उसी सूत्र से हो जाएगा। एक्स की घात एन का अवकलन होता है एन एक्स की घात एन माइनस में वन। तो इसका क्या हो जाएगा, दो बटा तीन आएगा, एन की जगह दो बटा तीन, एक्स की घात दो बटा तीन माइनस एक हो जाएगा। तो ये दो बटा तीन एक्स की घात, तो ये आ जाएगा यहाँ से तीन लघुत्तम आएगा, तो ये दो माइनस तीन हो जाएगा, तो ये आ जाएगा दो बटा तीन एक्स की घात माइनस एक बटा तीन, ठीक है। तो एक्स की घात दो बटा तीन प्लस वाई घात दो बटा तीन बराबर ये दो दे रखा है, तो इसका अपन क्या करेंगे, एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे। एक्स के सापेक्ष क्या करेंगे, अवकलन। क्यों कर रहे हैं अपन अवकलन, क्योंकि अपने को d y by d x निकालना है और डी वाई बाई जो डी एक्स निकलता है वो इस वक्र वाले समीकरण से ही निकलेगा, यानी यहीं से इसकी प्रवणता स्पर्श रेखा की निकालनी है। तो एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो एक्स की घात दो बटा तीन का अवकलन अपने किया तो कितना निकल गया ये, ये आ गया दो बटा तीन और एक्स की घात माइनस एक बटा तीन, दो बटा तीन एक्स की घात माइनस एक बटा आ गया तीन। ऐसे ही प्लस वाई की घात दो बटा तीन का करेंगे तो ये भी दो बटा तीन इसी तरह से, और वाई की घात माइनस एक बटा तीन। लेकिन फिर वाई का करेंगे तो वाई का अवकलन अपन जानते हैं एक्स के सापेक्ष होता है d y by d x, और बराबर में है दो, और दो एक अचर पद और अचर पद का अवकलन होता है जीरो, तो ये बराबर में आ जाएगा जीरो, ठीक। अब यहाँ से दो बटा तीन कॉमन आ जाएगा, दो बटा तीन कॉमन आएगा तो एक्स की घात माइनस एक बटा तीन प्लस वाई की घात माइनस एक बटा तीन और d y by d x और बराबर में कितना है जीरो। अब ये जो जीरो है, जीरो इसके भाग में जाएगा, जीरो के भाग में दो बटा तीन जाएगा तो ये भी क्या बन जाएगा जीरो। तो यहाँ पे बचेगा एक्स की घात माइनस एक बटा तीन प्लस वाई की घात माइनस एक बटा तीन और d y by d x. तो वाई की घात माइनस एक बटा तीन D y by d x बराबर, ये प्लस का इधर जाते माइनस का हो जाएगा एक्स की घात माइनस एक बटा तीन, ठीक है। यहाँ से d y by d x बराबर क्या आ जाएगा, माइनस एक्स की घात तो है माइनस एक बटा तीन, ये d y by d x के गुणा में तो इधर आएगा तो भाग में तो आ जाएगा वाई की घात माइनस एक बटा तीन, ठीक है। तो ये d y by d x अपना निकल गया। इसी d y by d x को अपन थोड़ा सा और चेंज कर सकते हैं, तो d y by d x बराबर क्या आ जाएगा, माइनस तो ही, ये माइनस के ऊपर जाते किसकी हो जाएगी घात, प्लस की हो जाएगी, ये माइनस के नीचे आते घात किसकी हो जाएगी, प्लस की। तो ऊपर लेकर जाके इसको माइनस से प्लस में लिख देंगे, इसको नीचे ला करके प्लस में लिख देंगे, ऐसा भी लिख सकते हैं। तो माइनस एक्स ये वाई है ऊपर वाला और बट्टे में है एक्स, तो वाई बटा एक्स दोनों की घात एक बटा तीन है, तो पूरे की होल घात भी कितने लगा देंगे, एक बटा तीन, ठीक है। अब अपन d y by d x का मान निकाल लेते हैं, किस पॉइंट पे जो अपने को पॉइंट दे रखा है, पॉइंट क्या दे रखा है, वन वन दे रखा है, पॉइंट क्या दे रखा है अपने को, ये जो पॉइंट दे रखा है ये वन वन दे रखा है, तो वन वन पे इसका मान निकाल लेंगे, यानी एक्स का मान भी वन और वाई का मान भी वन है, ठीक है। तो वन वन पे मान निकालेंगे तो ये तो माइनस लग ही जाएगा, वाई की जगह भी वन लिखेंगे और एक्स की जगह भी वन और इस पूरे की घात एक बटा तीन। तो यहाँ से अपने पास में जो d y by d x है उसका मान कितना निकल जाएगा, माइनस तो लगेगा। अब एक का क्यूब रूट निकालते हैं तो वो कितना होता है, एक ही होता है, ठीक है। तो ये आ जाएगा d y by d x का मान आ गया माइनस का एक। तो इससे अपन सबसे पहले जो भी वक्र दे रखा है, जो भी वक्र की समीकरण दे रखी है, उसका एक्स के सापेक्ष क्या करेंगे, अवकलन करेंगे। तो अवकलन करना आप सीख भी गए हैं, सातवां चैप्टर पूरा हो गया है अपना, अगर नहीं सीखे हो तो एक बार उसको अच्छे से देख लें, अवकलन आना जरूरी है, उसी के बाद आप अवकलज के अनुप्रयोग जो हैं वो आसानी से कर पाओगे। तो अपन ने पूरे जो वक्र दे रखा था उसका एक्स के सापेक्ष क्या कर दिया, अवकलन कर लिया। अवकलन करने के बाद में d y by d x निकाल लिया अपन ने, क्योंकि d y by d x ही निकालना था। यह आया था माइनस वाई बटा एक्स की घात एक बटा तीन। अब अपने को पॉइंट दे रखा था वन वन, ठीक है, वक्र के लिए वन वन दे रखा था, तो वो एक्स का मान वन दे रखा था और वाई का मान भी वन, तो एक्स और वाई की जगह वन वन लिख लिया। तो ये आ गया माइनस की, ये माइनस तो पहले लगा हुआ ही, एक ही घात एक बटा तीन है, यानी एक का क्यूब रूट निकालते हैं तो वो कितना होता है, एक होता है, और इसके आगे माइनस लगा हुआ था पूरे के, तो ये आ जाएगा माइनस का एक। अब अपन समीकरण निकाल लेते हैं जो अपने को ज्ञात करनी है। एक तो निकालनी थी अपने को स्पर्श रेखा की समीकरण और एक निकालनी थी अभिलंब की समीकरण। तो स्पर्श रेखा का समीकरण का सूत्र अपन ने देखा, ये रहा, ये वाला सूत्र स्पर्श रेखा का समीकरण का। तो स्पर्श रेखा का जो समीकरण है वो क्या आ जाएगा, स्पर्श रेखा का समीकरण, स्पर्श रेखा का समीकरण, स्पर्श रेखा का समीकरण क्या होता है, y माइनस में वाई वन बराबर होता है d y by d x और होता है एक्स माइनस में एक्स वन। तो y माइनस में वाई वन, वाई वन का मान एक्स वन का मान भी एक है और वाई वन का मान भी एक है, तो यहाँ पे एक लिख लेंगे। D y by d x का मान कितना है, माइनस एक है, तो यहाँ पे लिख लेंगे माइनस का एक। एक्स माइनस में एक्स वन, एक्स वन का मान भी कितना है, एक है।
ठीक है, तो ये आ जाएगा y माइनस एक बराबर माइनस एक से इसको गुणा कर लेंगे तो ये तो माइनस का एक्स हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस एक हो जाएगा, माइनस का एक्स इधर वाई की साइड में आएगा तो प्लस का हो जाएगा एक्स प्लस वाई, ये वन इधर जाएगा, ये वाला वन अभी प्लस का इधर जाएगा तो किसका हो जाएगा माइनस का, और माइनस वन पहले से ही है तो ये माइनस वन और ये माइनस वन इधर आके बनेगा तो माइनस के हो जाएंगे टू और बराबर में बचेगा जीरो। तो ये तो होगी स्पर्श रेखा की समीकरण। दूसरी अपने को निकालनी है अभिलंब की समीकरण। अभिलंब की समीकरण, अभिलंब की समीकरण का सूत्र क्या होता है, y माइनस में वाई वन बराबर माइनस एक बटा माइनस एक बटा d y by d x, d y by d x और इधर होता है एक्स माइनस में एक्स वन। ठीक है, तो यहाँ पे मान लिख लेंगे। अब y माइनस वाई वन का मान एक है, माइनस एक बटा d y by d x का मान कितना है, माइनस एक है, तो इसकी जगह माइनस वन लिख लेंगे, एक्स माइनस में एक्स वन का मान भी एक है, पॉइंट वन वन दे रखा था अपने को, वन वन। ठीक है, तो y माइनस वन बराबर ये माइनस और ये माइनस प्लस का हो गया और इधर एक्स माइनस वन है ही, तो ये आ जाएगा यहाँ से y माइनस वन बराबर में आ गया एक्स माइनस में वन। एक्स को y की साइड में भेज देते हैं या y की साइड, y को x की साइड में भेज देंगे तो ये x है ही, y इधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, ये माइनस वन इधर जाके होगा प्लस वन, ये माइनस का वन ये तो है ही, ये वाला इधर आएगा तो ये प्लस वन हो जाएगा, इधर बचेगा जीरो। ठीक है, तो ये समीकरण आ गया एक्स माइनस वन बराबर में एक्स माइनस वाई बराबर में जीरो, ये minus one plus one cancel हो जाएगा, तो ये अभिलंब का समीकरण आ गया। इस टाइप से अपने से स्पर्श रेखा के और अभिलंब के समीकरण पूछेगा, जिसके लिए अपने को जो वक्र का समीकरण दे रखा है उससे तो d y by d x निकालेंगे। D y by d x निकालने के बाद में आपको सिर्फ सूत्र याद होना चाहिए स्पर्श रेखा का, वो क्या होता है, वाई माइनस में y one d y by d x x minus में एक्स वन। पॉइंट अपने पास दे देगा वो कि वन वन, जैसे इस क्वेश्चन में वन वन दे रखा था तो एक्स वन और वाई वन की जगह वन वन लिख लेंगे, बाकी d y by d x का जो मान निकाला है उसी पे अपन वैल्यू निकलेंगे इसकी। जैसे माइनस वन था तो ये माइनस वन लिख लिया। ऐसे अभिलंब का समीकरण का सूत्र याद होना चाहिए, वाई माइनस में वाई वन बराबर माइनस एक बटा d y by d x और d y by d x का मान दे रखा था माइनस एक, ये मान लिखेंगे, क्वेश्चन कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद में उदाहरण नंबर ग्यारह है कि ये वक्र दे रखा है अपने को x square plus y square minus दो एक्स माइनस तीन बराबर जीरो पर उन बिंदुओं को ज्ञात करो। बिंदु अब की बार ज्ञात करने, जैसे एक बार समझने के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि अपन मान लेते हैं कि ये जो वक्र है इसका समीकरण ये है x square plus y square minus दो एक्स और माइनस तीन, स्पर्श रेखा, ये इसकी स्पर्श रेखा है। ठीक है, तो यहाँ पर जो पॉइंट होते थे ये वाले पॉइंट एक्स वन और वाई वन, ये मान अपने को ज्ञात करना है अब की बार। ठीक है, ये मान क्या ज्ञात करना है, ये पॉइंट अपने को निकालने हैं। तो x square plus y square minus दो एक्स माइनस तीन बराबर जीरो पर उन बिंदुओं को ज्ञात करो जहाँ स्पर्श रेखा तीन केस दे रखे हैं एक्स एक्स के समांतर हो। तो आपको बताया था कि अगर एक्स एक्स के समांतर हो तो d y by d x बराबर कितना होता है, ज़ीरो होता है। कैसे याद रखने हैं, यदि एक्स एक्स के लंबवत होती है स्पर्श रेखा तो d y by d x आपको बताया था कितना होता है, वन अपॉन में जीरो होता है। आपको तीसरा केस भी बताया था कि यदि दोनों अक्षों के साथ समान कोण बनाती हो तो d y by d x का मान होता है वन, ठीक है। तो सबसे पहले तो अपन जो अपने को ये दे रखी है वक्र का समीकरण, उसका अपन अवकलन कर लेंगे, यानी उसका d y by d x दे रखी है। वक्र क्या दे रखा है, x square plus y square minus दो एक्स और माइनस तीन बराबर जीरो। इसका एक्स के सापेक्ष क्या करेंगे अवकलन, एक्स के सापेक्ष क्या कर लेंगे, इसका अवकलन कर लेंगे, ठीक है। एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो एक्स स्क्वायर का तो हो जाएगा two x plus y square का हो जाएगा टू वाई, और वाई का अगर अवकलन करते हैं ना d y by d x हो जाएगा एक्स के सापेक्ष, तो तो माइनस टू का टू एक्स का वन हो जाएगा और माइनस तीन का अचर पद ये हो जाएगा जीरो और बराबर में कितना है जीरो, ठीक है। तो ये आ जाएगा यहाँ से two x plus two y d y by d x और माइनस का टू और बराबर में कितना है जीरो, ठीक है। अब यहाँ से टू कॉमन आ जाएगा अपने पास में, तो टू कॉमन ले लो चाहे इन दोनों को इधर भेज दो, two y d y by d x बराबर ये माइनस का टू इधर जाके प्लस का टू हो जाएगा, ये टू एक्स प्लस का इधर जाके माइनस का टू एक्स हो जाएगा। तो यहाँ से d y by d x बराबर आ जाएगा टू माइनस में टू एक्स, ये टू वाई गुणा में इधर आएगा तो भाग में आएगा, ठीक है। फिर टू ले लेंगे ऊपर वाले में कॉमन, तो टू कॉमन लेंगे तो यहाँ वन बचेगा, ये माइनस फिर एक्स बचेगा और बट्टे में टू वाई है, टू से टू कैंसिल हो जाएगा। तो d y by d x का मान क्या आ जाएगा, वन माइनस एक्स अपॉन में आ गया वाई, ये d y by d x का मान आ गया, ठीक है। अब d y by d x का मान अपन ने निकाल लिया है, तो अब ये बिंदु भी निकल जाएंगे। सबसे पहले किसके लिए निकालने अपने को बिंदु, जब स्पर्श रेखा एक्स एक्स के समांतर हो। एक नंबर पॉइंट, स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा समांतर है किसके, एक्स एक्स के। सबसे पहली बात यही है कि उन बिंदुओं को ज्ञात करो जब स्पर्श रेखा एक्स एक्स के समांतर हो। तो एक्स एक्स के समांतर हो तो उस केस में d y by d x बराबर कितना होता है, जीरो होता है। D y by d x बराबर कितना होता है, जीरो। तो d y by d x अपन ने क्या निकाला है, वन माइनस एक्स अपॉन में वाई, तो वन माइनस एक्स अपॉन में वाई बराबर क्या लिखेंगे, जीरो, क्योंकि स्पर्श रेखा एक्स एक्स के समांतर है। तो d y by d x का ये मान लिख लिया और इसके बराबर में आ जाएगा जीरो। तो वन माइनस एक्स बराबर कितना आ जाएगा यहाँ से वाई, वन माइनस एक्स बराबर आ जाएगा यहाँ से वाई आ जाएगा, ठीक है। नहीं, वाई गुणा जीरो, वज्र गुणा कर लेंगे, वाई गुणा जीरो, तो वन माइनस एक्स बराबर जीरो, तो यहाँ से एक्स का मान आ गया वन, ठीक है। तो एक पॉइंट तो आ गया अपना एक्स बराबर वन। अपने हमको वाई का मान और निकालना, तो ये जो वक्र का जो समीकरण दे रखा था इसको अपन एक नंबर समीकरण मान लेते हैं। तो समीकरण एक में क्या लिख लेंगे अपन, वाई का इस एक्स का मान लिख लेंगे, ठीक है।
तो समीकरण एक में अपन क्या करेंगे, x बराबर एक लिखेंगे तो y का मान निकल जाएगा। जैसे ये एक्स स्क्वायर है तो x की जगह एक लिखेंगे तो एक का स्क्वायर एक हो जाएगा, प्लस y का मान निकाल रहे हैं तो वाई स्क्वायर माइनस दो इंटू एक्स की जगह वन लिखेंगे, दो इंटू एक करेंगे दो, माइनस तीन बराबर कितना है जीरो। तो ये वाई स्क्वायर बराबर कितना बन गया यहाँ से, ये आ जाएगा, ये तो माइनस का पाँच हो गया और ये प्लस का एक है, तो ये वाई स्क्वायर माइनस पाँच प्लस एक बराबर कितना बनेगा जीरो। तो माइनस का पाँच है ये, तो वाई स्क्वायर माइनस चार बराबर जीरो बचेगा। माइनस पाँच प्लस एक करेंगे तो माइनस का चार इधर जाएगा जीरो की साइड में तो ये प्लस का हो जाएगा, तो वाई स्क्वायर बराबर चार आ गया, तो वाई बराबर स्क्वायर इधर जाके रूट में बदल जाएगा, तो वाई बराबर आ जाएगा प्लस माइनस का दो। ठीक है, तो सबसे पहला जो केस है अपना कि यदि स्पर्श रेखा एक्स एक्स के क्या हो, समांतर हो, तब जो बिंदु आए हैं, बिंदु क्या क्या आ गए, अगर x का मान एक है तो y का मान दो है, तथा x का मान एक है तो y का मान माइनस दो भी है। तो स्पर्श रेखा अगर एक्स एक्स के समांतर है तो ये पॉइंट आ गई। ठीक है, कैसे निकालने थे कि स्पर्श रेखा एक्स एक्स के समांतर हो तो d y by d x बराबर क्या होता है, जीरो होता है। D y by d x का मान अपन ने निकाल रखा था, वो यहाँ पे लिख लिया वन माइनस एक्स अपॉन में वाई बराबर जीरो। वज्र गुणा कर देंगे तो वाई का जीरो से गुणा हो जाएगा तो ये जीरो हो जाएगा। तो वन माइनस एक्स बराबर जीरो, तो ये माइनस का एक्स और इधर जाएगा तो ये माइनस वन, तो एक्स बराबर आ जाएगा वन। ये एक्स का जो मान है समीकरण नंबर एक में लिख देंगे, एक में लिखेंगे तो वाई का मान आ जाएगा, वाई स्क्वायर बराबर चार आ गया, तो वाई का मान चाहिए स्क्वायर इधर जाएगा रूट में तो ये आ जाएगा। तो x का मान एक है तो y का मान प्लस का दो, x का ही मान एक है तो y का मान माइनस दो। ये दोनों मान आ गए अपने पास में, यानी स्पर्श रेखा एक्स एक्स के समांतर हो तो ये पॉइंट आएंगे। ठीक है, उसके बाद में दूसरा केस अपने को दे रखा था, यदि स्पर्श रेखा एक्स एक्स के लंबवत हो, स्पर्श रेखा क्या हो, एक्स एक्स के लंबवत हो, तो स्पर्श रेखा अगर एक्स एक्स के लंबवत होती है, दूसरा पॉइंट अपना है कि स्पर्श रेखा अपने को दे रखी है क्वेश्चन में कि स्पर्श रेखा लंबवत है, लंबवत है किसके, एक्स एक्स के। स्पर्श रेखा एक्स एक्स के लंबवत हो तब आपको बताया था कि d y by d x equal कितना होता है, एक बटा जीरो होता है। D y by d x का मान एक बटा जीरो के बराबर होगा। तो d y by d x का मान है एक माइनस एक्स बटा वाई और बराबर इसके कितना लिखेंगे, एक बटा जीरो। अब वज्र गुणा करेंगे तो वज्र गुणा करेंगे तो वाई का गुणा एक से होगा तो ये तो वाई आ जाएगा, जीरो का गुणा इस पूरे के साथ होगा तो ये तो जीरो ही हो जाएगा। तो यहाँ से वाई का मान क्या आ गया, जीरो। तो ये जो y का मान है वो अपन किस में लिख लेंगे, समीकरण नंबर एक में लिखेंगे, जिससे मान किसका आ जाएगा, x का। तो y का मान, y का मान समीकरण एक में लिखेंगे, एक में लिखने पर ठीक है, तो y का मान एक नंबर में लिखेंगे तो ये एक्स स्क्वायर बचेगा, माइनस का दो एक्स बचेगा और माइनस का तीन बराबर क्या बचेगा ज़ीरो, क्योंकि ये तो ज़ीरो ही जाएगा। ठीक है, ये द्विघात समीकरण आ गया। अभी इसके टुकड़े करने पड़ेंगे गुणनखंड विधि से, या इसके गुणनखंड विधि से करते हैं तो एक्स स्क्वायर माइनस गुणा करने पे माइनस तीन आना चाहिए और जोड़ने पे माइनस दो आना चाहिए, तो माइनस का तीन और प्लस का एक्स, माइनस तीन प्लस एक्स करेंगे तो माइनस दो बचेगा और माइनस तीन एक्स का एक्स से गुणा करेंगे तो माइनस का तीन एक्स स्क्वायर आ जाएगा और माइनस तीन बराबर जीरो, जो कि आप टेंथ क्लास से जानते हैं गुणनखंड विधि से या फिर श्रीधराचार्य विधि से एक्स का मान निकालना। अब दो दो के जोड़े बनाएंगे तो एक्स स्क्वायर और एक्स कॉमन आएगा एक्स, तो यहाँ एक्स बचेगा माइनस का तीन प्लस एक, एक्स और माइनस तीन में एक कॉमन आ जाएगा तो ये एक्स माइनस तीन बराबर आ जाएगा जीरो। फिर एक्स माइनस तीन कॉमन आएगा, एक्स माइनस तीन कॉमन आएगा, एक्स माइनस तीन एक्स माइनस तीन, तो यहाँ तो बचेगा एक्स और इधर बचेगा एक और बराबर में कितना है जीरो। तो यहाँ से एक्स के दो मान आ गए, तो एक तो एक्स का मान तीन आ गया यहाँ से तो, और ये प्लस का एक इधर जाएगा तो माइनस का एक हो जाएगा। तो स्पर्श रेखा अगर एक्स एक्स के लंबवत हो तब अपने पास में बिंदु क्या निकल गए, y का मान तो जीरो ही है दोनों केस में, लेकिन x के दो मान आ गए, तो एक तो आ गया x का मान तीन तो y का मान क्या है जीरो, तथा दूसरा x का मान आ गया माइनस एक लेकिन y का मान क्या है जीरो। तो ये बिंदु अपने को ज्ञात करने थे जब स्पर्श रेखा एक्स एक्स के लंबवत हो। तो इस टाइप से अपन लंबवत हो चाहे समांतर हो चाहे समान कोण बनाए, बिंदु आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है इसी का, इसी का लास्ट पार्ट है। लास्ट पार्ट है कि जब स्पर्श रेखा जो है, स्पर्श रेखा क्या कर रही है, दोनों अक्षों के साथ समान कोण बना रही है। तीसरा पार्ट, स्पर्श रेखा दोनों अक्षों के साथ क्या कर रही है, समान कोण बनाई, समान कोण बनाती है, समान कोण बनाती है तो इसका मतलब d y by d x का मान बराबर होता है एक के। D y by d x का मान किसके बराबर होगा, एक के बराबर होगा। तो d y by d x का मान एक के बराबर होगा तो d y by d x तो ये है, तो इसके d y by d x की जगह लिखेंगे एक माइनस एक्स बटा वाई बराबर में एक ही, तो यहाँ से एक माइनस एक्स बराबर कितना आ जाएगा, वाई आ जाएगा। ये जो वाई का मान है, ये वाई का मान अपन किस में लिखेंगे, वाई का मान समीकरण नंबर एक में ही लिखेंगे। ठीक है, और समी-, समीकरण नंबर एक अपने पास में ये ऊपर है ही, ये वाली समीकरण है, इसमें अपन मान लिखेंगे। ठीक है, इसमें मान लिख लेते हैं एक बार। ठीक है, तो इसमें अगर मान लिखते हैं अपन, ये वाला मान निकला है अपना एक माइनस एक्स बराबर वाई, यानी वाई बराबर क्या लिखेंगे अपन, एक माइनस एक्स लिखेंगे। वाई बराबर क्या लिखेंगे, एक माइनस में एक्स, तो वाई बराबर लिखना है एक माइनस में एक्स।
वाई बराबर कितना लिखना है, एक माइनस एक्स, समीकरण नंबर एक में लिखना है। तो ये एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर प्लस ये वाई की जगह लिखेंगे एक माइनस एक्स, तो इसका होल स्क्वायर हो जाएगा एक माइनस एक्स का होल स्क्वायर। आगे माइनस दो एक्स है तो माइनस का दो एक्स, आगे माइनस का तीन है तो माइनस का तीन और बराबर में कितना है, जीरो। ठीक है, इसको हल कर लेंगे हम। इसको क्या करना है, हल करना है। तो ये आ जाएगा यहाँ से एक्स स्क्वायर प्लस एक माइनस एक्स का होल स्क्वायर करेंगे तो ये आ जाएगा एक माइनस दो एक्स और प्लस में एक्स स्क्वायर, किससे, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर जो सूत्र होता है उसी से, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर वाले सूत्र से इसको ओपन कर लेंगे तो यह आ जाएगा एक माइनस दो एक्स प्लस एक्स स्क्वायर और आगे कितना है माइनस का दो एक्स और माइनस तीन है और बराबर में जीरो है। तो ये आ जाएगा यहाँ से एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर कितने एक्स स्क्वायर हो गए, दो तो एक्स स्क्वायर हो गए, माइनस दो एक्स और माइनस दो एक्स हो गए, माइनस के चार एक्स, ये एक और ये माइनस का तीन, ये आ जाएगा माइनस का दो बराबर कितना है जीरो। तो ये आ जाएगा दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स माइनस दो, दो कॉमन आ जाएगा यहाँ से, तो ये बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस दो का चार में भाग देंगे तो दो एक्स, दो में दो का एक, तो ये आ जाएगा जीरो बराबर में, तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस में एक। तो यहाँ से दो इस जीरो के भाग में चला जाएगा तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस एक बराबर जीरो। ये फिर से द्विघात समीकरण बन गई। गुणा करने पे माइनस एक और जोड़ने पे माइनस दो संभव नहीं है गुणनखंड विधि से, तो अपन श्रीधराचार्य सूत्र लगाएंगे। श्रीधराचार्य सूत्र का मतलब होता है एक्स का मान निकालना हो तो minus b plus minus root b square minus four a c upon में होता है टू ए। इस सूत्र में ये मान लिख लेंगे सारे इस समीकरण के, जहाँ से इस एक्स का मान निकल जाएगा। तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा यहाँ से, एक्स बराबर आ जाएगा बी, बी की जगह है माइनस का दो, ये बी है माइनस दो, एक्स का गुणांक जो होता है वो बी होता है, तो ये भी माइनस का दो है और यहाँ पर भी माइनस लगा तो ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस का, तो यहाँ पे दो आ जाएगा plus minus b square, b का मतलब माइनस दो का स्क्वायर करेंगे चार हो जाएगा, माइनस चार इंटू ये चार into a, a x square का गुणांक होता है ए, तो यहाँ पे ये वन ही है और सी कितना है माइनस का एक है, तो चार गुणा ए की जगह तो कितना लिखा अपन ने वन और सी की जगह माइनस वन, ये सी की जगह, और इसके आगे पहले ही माइनस लगा होती है तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो ये आ जाएगा प्लस का चार बट्टे में दो गुणा ए, ए की जगह वन है तो दो गुणा एक एक हो जाएगा, तो एक्स बराबर कितना आ गया यहाँ से दो प्लस माइनस चार और चार हो जाएगा रूट आठ और बट्टे में दो, तो एक्स बराबर दो प्लस माइनस रूट आठ को अपन लिख सकते हैं दो रूट दो और बट्टे में कितना है दो, दो कॉमन आके कट जाएगा ऊपर वालों में दो कॉमन आएगा तो यहाँ पे तो बचेगा एक प्लस माइनस रूट दो, ठीक है, दो कॉमन आ गया और बट्टे में कितना है दो, दो से दो हो जाएगा कैंसिल, तो ये एक्स का मान आ गया।
तो x का मान कितना आ गया, एक प्लस माइनस रूट दो आ गया। X का मान निकाल लिया अपन ने। अब ऐसे ही ये x का जो मान है y वाले में लिख लेंगे, जो अपन ने y निकाला था, y बराबर क्या किया, किया था अपन ने, y बराबर निकाला था एक माइनस में x, ये y बराबर में एक माइनस एक्स, इसमें अपन x का मान लिख लेंगे। X का मान क्या निकाला है, एक प्लस माइनस रूट दो है, तो एक बार प्लस में लिखेंगे और एक बार माइनस में लिखेंगे। तो y बराबर क्या आ जाएगा, y बराबर y बराबर एक माइनस एक्स है, तो एक प्लस रूट दो लिखेंगे, तो एक प्लस रूट दो, तो y का मान आ गया, एक से एक कैंसिल हो जाएगा तो ये आ जाएगा माइनस का रूट दो। तो एक बिंदु तो ये आ गया अपना कि x का मान अपन ने क्या लिखा, एक प्लस रूट दो लिखा, तो y का मान आया माइनस रूट दो, ठीक है। तो एक तो ये हो गया। दूसरा फिर y बराबर क्या लिखेंगे अपन, एक माइनस एक्स, एक्स की जगह अब की बार पहले प्लस का लिख लिया, अब की बार माइनस का लिख लेंगे, एक माइनस रूट दो। ये एक बार तो प्लस में है और एक बार किसमें है, माइनस में, तो y बराबर एक माइनस एक्स था, y बराबर एक माइनस एक्स, तो एक तो है ही एक्स की जगह अपन ये मान लिख लिया एक माइनस रूट दो, तो एक से एक अब की बार कैंसिल हो जाएगा, ये वन, ये माइनस वन, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो y का मान आ गया रूट दो। तो पॉइंट क्या बन गया अपना, यहाँ से पॉइंट आ जाएगा, x का मान तो लिखा अपन ने एक माइनस रूट दो और y का मान आया रूट दो। तो स्पर्श रेखा अगर दोनों अक्षों के साथ समान कोण बना रही है तब ये पॉइंट आएंगे अपने पास में, एक तो आएगा एक प्लस रूट दो और माइनस का रूट दो, दूसरा पॉइंट आएगा एक माइनस रूट दो और रूट दो। इससे पहले अगर स्पर्श रेखा एक्स एक्स के क्या हो, लंबवत हो, तो अपन ने ये पॉइंट निकाल ही लिए थे, क्या आया था तीन जीरो माइनस एक जीरो। उससे पहले अगर स्पर्श रेखा एक्स एक्स के क्या थी, समांतर थी, तो वो पॉइंट भी अपन ने निकाल लिए थे, ठीक है। तो इस टाइप से अपन बिंदु दे रखे हैं तब तो अपने से स्पर्श रेखा पूछेगा या फिर अभिलंब का समीकरण पूछेगा। बिंदु नहीं दे रखे हैं, ये कंडीशन दे रखी है अपने को तीनों, तब अपने को बिंदु पूछ लेगा। तो आसानी से इस टाइप से आप कर सकते हैं।